हेलो फ्रेंड्स, Satrangi knitting पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको जूड़ा चोटी कैप बनाना बता रही हूँ। और ये देखिए छोटा साइज़ है, इसके लिए मैंने साठ फंदे लिए हैं, सिक्सटी फंदे लिए हैं मैंने। छोटा साइज़ है, ज़ीरो से लेकर सिक्स मंथ तक के बच्चे को ये आ जाएगा। अब मैं आपको वूल दिखा देती हूँ। वूल हमारा इस तरह का है और मैंने नौ नंबर की सिलाई यूज की है। तो साठ फंदे डालकर ये नीचे मैंने चार सिलाई उल्टी उल्टी बुन ली है, उसके बाद पैटर्न डाला है। ये करीब छः इंच का मैंने बुन लिया है पैटर्न डालकर पूरा। ये अब पैटर्न देखिए आप, बहुत ही सॉफ्ट पैटर्न है, ये बहुत अच्छा लगता है बन करके। और दोनों साइड से ये पैटर्न एक जैसा आता है। इस साइड से देखिए, और अब मैं आपको पीछे से दिखा देती हूँ। पीछे से देखिए दोनों साइड से बिल्कुल एक जैसा आता है। तो इसको आप शॉल, स्टॉल या मफलर में भी डाल सकते हैं। तो चलिए हम पैटर्न बनाना शुरू करते हैं। पैटर्न डालने के लिए ये मैंने चौदह फंदे लिए हैं। इवन नंबर में आपको फंदे लेने हैं। और देखिए राइट साइड से और रॉन्ग साइड से, दोनों साइड से पैटर्न को डाला जाएगा। ये हमारा राइट साइड है। राइट साइड से हम पैटर्न शुरू करेंगे। राइट साइड से फर्स्ट रो पहला फंदा बुन लेंगे। अब वूल को अपनी साइड लाएंगे और एक फंदा बिना बुना उतारेंगे, यानी स्लिप करेंगे। फिर अगला फंदा हमें सीधा बुन लेना है। अब देखिए सिलाई के ऊपर हमारा एक ये फंदा बन गया है, एक बल पड़ गया है सिलाई पर। अब फिर से वूल को अपनी साइड लाएंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे और दूसरा फंदा सीधा बुनेंगे। बस इसी चीज़ को हमें आगे रिपीट करते जाना है। एक फंदा स्लिप किया, दूसरा फंदा सीधा बुना। वूल अपनी साइड लाकर एक फंदा स्लिप किया, दूसरा फंदा सीधा बुना। वूल अपनी साइड लाकर एक फंदा स्लिप किया, यानी बिना बुना उतारा और दूसरा फंदा सीधा बुना। लास्ट फंदा सीधा बुन लेंगे। राइट साइड से पूरी सिलाई हमारी कंप्लीट हुई। ये सिलाई हमें केवल एक बार ही बुननी है। शुरू में केवल एक बार ही हम इस सिलाई को बुनेंगे। और अब हम रॉन्ग साइड पर आ गए। देखिए पहला फंदा उल्टा बुन लेंगे। अब वूल को हमें अपनी साइड ही रखना है और एक फंदा स्लिप कर लेना है, यानी बिना बुना उतार लेना है। देखिए एक चीज़ मैं आपको और दिखा देती हूँ कि यहाँ पर देखिए ये एक फंदा अलग है, दो फंदे हैं, फिर एक है, फिर दो हैं, फिर एक है, फिर ये दो फंदे एक साथ हैं, फिर ये एक है, फिर ये दो फंदे एक साथ हैं।
तो एक फंदा जो अलग है उसको हमें स्लिप करना है और जो दो फंदे एक साथ हैं उन्हें हमें बुनना है। तो ये फंदा हमने बिना बुना उतारा, वूल हमारा अपनी साइड है। अब ये दो फंदे एक साथ हैं, इन्हें हम सीधा बुन लेंगे एक साथ ही। फिर वूल अपनी साइड लाएंगे, एक फंदा बिना बुना उतारेंगे और ये दो फंदे जो एक साथ हैं उन्हें हम एक साथ ही सीधा बुनेंगे। वूल अपनी साइड लाए, एक फंदा बिना बुना उतारा, ये दो फंदे एक साथ बुने। वूल अपनी साइड लाए, एक फंदा स्लिप किया, दो फंदे सीधे बुने। वूल अपनी साइड, एक फंदा स्लिप किया, दो फंदे सीधे बुने। पूरी सिलाई हमें ऐसे ही बुनकर कंप्लीट कर लेनी है। और अब हम आ गए अगली सिलाई पर। पहला फंदा सीधा बुनेंगे। अब देखिए वूल को हम अपनी साइड लाएंगे और ये वाला फंदा, ये जो अलग है, इसको स्लिप किया और ये दो फंदे हैं उन्हें एक साथ सीधा बुना। वूल अपनी साइड लाई, एक फंदा स्लिप किया और जो दो फंदे हैं एक साथ उन्हें सीधा बुना। एक फंदा बिना बुना उतारा और दो फंदे सीधे बुने। वूल अपनी साइड लाकर एक फंदा स्लिप किया, दो फंदे सीधे बुने। सभी सिलाइयों में हमें बस ऐसे ही बुनते जाना है और बहुत ही आसान पैटर्न है ये बनाने के लिए और बहुत अच्छा लगता है बन करके, बहुत सॉफ्ट आता है बन करके। आप इसको थोड़ा सा बुन कर देखिए, तब आपको आइडिया लगेगा कि ये कितना सॉफ्ट बनता है। अब फिर से हम वही उसी चीज़ को रिपीट करेंगे। एक फंदा उतारा, दो फंदे सीधे बुने, वूल अपनी साइड लाई, एक फंदा उतारा, दो सीधे बुने, वूल अपनी साइड लाई, एक उतारा, दो सीधे बुने। सभी सिलाइयाँ बस ऐसे ही बुनी जानी है फ्रेंड्स। अब देखिए सिलाई भी हमारी कंप्लीट हुई। अब अगली सिलाई देखिए। अब जो लास्ट में हम आएंगे तब देखिए आपको कैसे करना है। जब आप पूरी लंबाई बुन लें, जैसे यहाँ पर ये मैंने बुना है, ये ये चीज़ आप कैसे बनाएंगे। तो देखिए जब आप ये पूरी लेंथ बुन लेंगे, जो छः इंच मैंने बुनी है करीब, तो ये जब बुन लेंगे तो उसके बाद यहाँ पर ये आप कैसे बनाएंगे ये अब मैं आपको बता देती हूँ। ये चीज़, ये सिलाई हमें एक उल्टी बुननी है, तो देखिए कैसे बनाएंगे।
पहले हम एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर ये दूसरा फंदा भी हमने उल्टा बुना। अब देखिए ये जो दो फंदे एक साथ हैं ये हमें दो का एक बुन लेना है। फिर ये एक फंदा उल्टा बुना, फिर ये जो दो फंदे एक साथ हैं वो एक साथ लेकर उल्टे बुन लेने हैं, यानी दो का एक कर लेना है। एक फंदा उल्टा बुनेंगे और एक बार दो का एक करेंगे। एक फंदा उल्टा बुना, फिर ये दो का एक किया, एक फंदा उल्टा बुना, फिर दो का एक किया। ये सिलाई हमें इस तरह से बनानी है। तो फंदे हमारे उतने ही हो जाएंगे जितने हमने नीचे यहाँ पर डाले थे।
अब देखिए ये अगली सिलाई हमें पूरी उल्टी बुन लेनी है। अब यहाँ तक हमने जितना बनाया है उतना मैंने आपको बता दिया है। अब यहाँ से आगे हमें कैसे बनाना है ये मैं आपको इसी में बताऊंगी। अब हम जाली डालेंगे। तो जाली डालने के लिए देखिए पहला फंदा उल्टा बुना और सिलाई पर वूल लपेट कर एक फंदा बनाया, फिर दो का एक किया, फिर से सिलाई पर वूल को लपेटा और ये दो का एक किया, फिर सिलाई पर वूल को लपेटा, दो का एक किया, फिर से सिलाई को वूल पर लपेटा, दो का एक किया। इसी तरह से हमें ये पूरी सिलाई बुन लेनी है। जाली वाली पूरी सिलाई मैंने कंप्लीट कर ली है और ये देखिए इस तरह से बन गया है। अब ये सिलाई हम पूरी उल्टी बुनेंगे। पूरी सिलाई हमें उल्टी बुनकर कंप्लीट करनी है। ये जो जाली का फंदा है ये भी हमें उल्टा बुन लेना है।
इसके बाद हमें आगे करीब सोलह सिलाई और उल्टी उल्टी ही बुननी है।
देखिए फ्रेंड्स, ये अब इस तरह से बन गया है। मैं आपको गिनकर दिखा देती हूँ कि ये कितनी सिलाइयाँ हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, यानी कि ये सोलह सिलाई मैंने उल्टी उल्टी बुन ली है। छोटा साइज़ है ये तो मैंने सोलह ही सिलाई बुनी है। अगर आप बड़ा साइज़ बनाएं तो आप ये सिलाइयाँ ज़्यादा बुनिए। अब हम ये सारे फंदे बंद कर देंगे। तो देखिए फंदे बंद करने के लिए पहले हम दो का एक करेंगे। दो फंदे एक साथ लेकर उल्टा बुन लिया, दो का एक हुआ। अब इस फंदे को दूसरे हाथ की सिलाई पर लिया और फिर से दो का एक किया। फिर से इस फंदे को दूसरे हाथ की सिलाई पर लिया और दो का एक किया।
फिर से इस फंदे को दूसरे हाथ की सिलाई पर लिया और ये दो का एक किया। ऐसे ही हमें ये सारे फंदे बंद कर लेने हैं। अब देखिए ये मैंने सारे फंदे बंद कर लिए हैं और ये इस तरह से बन गया है। यहाँ पर मैंने ब्लैक कलर की वूल के ये टुकड़े काट कर रखे हैं। तो आप अपने हिसाब से ये टुकड़े काटिए। अगर आपको चोटी छोटी बनानी है तो आप छोटे-छोटे टुकड़े काटिए और अगर आपको लंबी चोटी बनानी है तो आप लंबे-लंबे टुकड़े काट लीजिए वूल के। और वूल भी आप अपने हिसाब से जो भी कलर यूज़ करना चाहें वो कर सकते हैं। अब इस वूल में से देखिए दो पीस मैंने लिए और इधर से हम बराबर कर लेंगे इसको। और अब इसको हम ये जो जाली मैंने डाली है इसमें लगाएंगे। तो देखिए कैसे लगाना है। वूल को हम नीचे से डालेंगे ऊपर की साइड और फिर अगली जाली में फिर से नीचे डाल देंगे इस तरह से। अब यहाँ से हमें वूल को इस तरह से निकाल देना है और इसको खींच देना है। अब फिर से हम दो पीस लेंगे वूल के, दो टुकड़े, और इधर से हम इसको बराबर करेंगे। ये देखिए ऐसे। अब यहाँ से हम ये वाली जाली जो है हमारी यहाँ पे, इसमें हम वूल को डालेंगे नीचे से ऊपर की साइड, फिर अगली जाली में ऊपर से नीचे की साइड डाल देंगे। और यहाँ से देखिए इस तरह से इसको हमें निकाल कर खींच लेना है ऐसे। ये इस तरह से बन जाएगा। तो इसी तरह से हमें सभी जालियों में वूल को लगा लेना है। ये देखिए मैं एक बार फिर से दिखा दूं। हमने वूल को नीचे से ऊपर की साइड डाला, फिर अगली जाली में ऊपर से नीचे की साइड डाला ऐसे। अब यहाँ बीच में से इस वूल को निकाल कर हम खींच लेंगे तो ये हमारी वूल इसमें लग जाएगी। अब देखिए सभी जालियों में मैंने वूल को लगा लिया है, दोनों साइड से मैंने आपको दिखा दिया, इस तरह से बन जाएगा। अब इसको सिलने के लिए ऐसे मोड़ कर पकड़ लेना है और देखिए यहाँ ये पूरा सिलना है, पर सिलाई हमें दूसरी साइड से लगानी है, नीचे की साइड से। तो यहाँ से हम इसको सिलना शुरू करेंगे।
इसको पूरा सिलते हुए जब हम यहाँ पर पहुँचेंगे जहाँ हमने ये काली वूल लगाई है, तो वहाँ से हमें ये सिलाई अच्छे से करनी है जिससे कि सिलाई ज़्यादा दिखाई ना दे। तो फंदे से फंदा मिलाते हुए हम इसकी सिलाई बहुत अच्छी तरह से करेंगे। बस ये थोड़ा सा जो पार्ट है इसकी सिलाई आप जितनी अच्छी करेंगी आपकी कैप भी उतनी अच्छी बन करके आएगी। आगे की सिलाई आप चाहे जैसी कर लें, पर जहाँ से आपने काली वूल लगाई है वहाँ से आपको ये थोड़ा सा पार्ट अच्छे से सिल लेना है। तो देखिए जैसे मैं फंदे से फंदा मिलाते हुए सिल रही हूँ, ऐसे ही आपको भी सिलना है। अब कैप को आप इस तरह से रख लीजिए जैसे मैंने रखा है, और एक काला वूल लीजिए या रेड वूल लीजिए और इसको डबल कर लीजिए। अब जहाँ भी हमने जाली डाली है वहाँ से देखिए इस वूल को हम डालेंगे और अगली जाली में से निकाल लेंगे। इस तरह से डालना है आपको। देखिए एक जाली छोड़ करके जैसे हम स्वेटर में डोरी डालते हैं उसी तरह से आपको इसको डालना है। एक एक जाली छोड़ करके इसको हम ऐसे डाल लेंगे। आप सुई से भी डाल सकती हैं, मैंने यहाँ पर क्रोशिया यूज किया है, पर अगर आप चाहें तो सुई से डाल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है।
सभी जालियों में वूल डाल लेने के बाद इस वूल के दोनों सिरों को हम पकड़ेंगे और यहाँ पर गांठ लगा देंगे, जिससे कि ये यहीं बंध जाएगा। और अब ये जो ब्लैक वाली वूल है इसको देखिए हमें इस तरह से सही करके और इसकी चोटी बना लेनी है, तो हमारी ये कैप बनकर तैयार हो जाएगी। मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर करें। Thank you.